लगातार एक्टिव मोड में दिखाई दे रहे हैं। मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने भी ग्वालियर में भारी बारिश का अपडेट लिया है। देखिए,
आया है और ये बताया जा रहा है कि उन्नीस सौ चौरासी पानी पहुंच रहा
तो ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं, निश्चित रूप से ये तस्वीरें ग्वालियर चंबल की हैं और डराने वाली तस्वीरें हैं।
क्षेत्र नदी के भराव क्षेत्र में जो।
लोगों में भी अब भय का माहौल है।
शिवपुरी जिले में बाढ़ से जनजीवन अस्त व्यस्त है। कुछ गांवों का जिला मुख्यालय से संपर्क टूटा हुआ है। खुद जो मंत्री हैं यशोधरा राजे सिंधिया, वो निगरानी बनाए हुए हैं। हालातों पर हम बात करने की कोशिश करते हैं। आ, मैडम, हम देख रहे हैं कि अति वर्षा हो रही है, उससे कई जिलों, कई जगहों पर जलभराव की स्थिति है और खुद शिवपुरी में भी अति वर्षा से कुछ कॉलोनियों में पानी भरा हुआ है, गांवों में भी यही स्थिति है।
रात को, देर रात को मैं यहाँ पहुँची हूँ और मैंने, अच्छी बात तो ये है कि पूरी टीम, हमारी प्रशासनिक टीम लगी हुई है और हर पल पे, हर घंटे पे माननीय मुख्यमंत्री जी फ़ोन से चर्चा कर रहे हैं। अभी अभी हमारे साथ वीसी ली, जिसमें कमिश्नर, आईजी, डीआईजी ग्वालियर, ये सारे ग्वालियर से जो आए हैं, क्योंकि अब वहाँ मोहना में पार्वती नदी भी उफान पे है, तो अब कोई जा भी नहीं सकता है वापस वहाँ। तो थोड़े से जो टीम यहाँ है, अब ग्वालियर की जो टीम यहाँ आई है, हम लोगों के लिए बहुत मदद हो रही है, क्योंकि सब अपने दिमाग लगाकर हम डिसाइड कर रहे हैं कि कौन किस डायरेक्शन में जाए। और शहर में अब पहले दफ़े 10-15 घंटे के बाद हम देख रहे हैं कि थोड़ी सी बारिश अब थमने का नाम ले रही है। तो यहाँ जो हमारी टीम्स हैं, जो कोरोना के समय में हम लोगों ने जो टीम्स बनाई थी, वो ही टीम्स को हम इस्तेमाल कर रहे हैं। जगह जगह पे हमारी मलिन बस्तियों में जाने के लिए कहाँ कहाँ हम राहत दे सकते हैं। खाने के पैकेट हमने निकाल दिए हैं 12 बजे से आज अभी थोड़ी देर में अब वो बटेंगे सबके पास, जहाँ खाना नहीं मिल रहा है, कोई कोई खाद्य की सामग्री नहीं मिल रही है। तो इस शहर में हमने अलग टीम्स लगाई हैं, कम से कम हमारे 10-12 टीम्स लगी हैं। अब मैं हम लोग जा रहे हैं ग्रामीण में, कोशिश कर रहे हैं कि अगर हम बीची साइड जा रहे हैं जहाँ 24 घंटे से लोग फंसे हुए हैं, कोशिश करेंगे, कमिश्नर जा रहे हैं मेरे साथ, कलेक्टर साहब यहीं रहेंगे, पर ऑल इन ऑल हम लोग लगे हैं। अगर थोड़ी सी भी बारिश की राहत मिल जाएगी तो हम अपना काम पूरा कर पाएंगे, हेलीकॉप्टर्स भी अपना काम पूरा कर पाएंगे। जगह जगह से, क्योंकि टावर्स डाउन हैं, तो बीएसएनएल और एयरटेल को हमने माननीय मुख्यमंत्री जी के माध्यम से कहा कि प्लीज़ आप हमें कम्युनिकेशन अगर फिर से वापस आ जाता है तो हमारा काम आसान हो जाता है अपना करने के लिए। तो।
कैमरामैन कनवासी के साथ प्रहलाद सेन, Bansal News.